हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं JHARKHAND LIVE पे। कौन सा क्लास है आज का? Chemistry का पार्ट वन। मैं क्या करता था पहले, जैसे बायोलॉजी का मैं दिया था आप लोगों को कि एक सेशन में, एक क्लास में मैं 200 क्वेश्चन, कभी 250 क्वेश्चन और कभी 100 क्वेश्चन ऐसे करवा कर तीन पार्ट में मैं कंप्लीट करवा दिया था। और बहुत ही कम वक्त में मैं बायोलॉजी का पूरा का पूरा 550 क्वेश्चन दे रखा है। वो वीडियो भी आप देख लेंगे, पीडीएफ भी आपको मिल गया होगा त्रिगीतम चैनल पे। त्रिगीतम कौन सा चैनल है? टेलीग्राम में एक चैनल है त्रिगीतम, त्रिगीतम नाम से आप सर्च करेंगे, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिला करेगा, Chemistry हो, फिजिक्स हो या बायोलॉजी हो। और इस ग्रुप में आप ऐड हो जाएंगे, पीडीएफ वहाँ से ले लेंगे। और ये इस नाम से एक और चैनल है हम लोगों का यूट्यूब पे, वहाँ पे जाएंगे आपको साइंस डिटेल में मिलेगा, ठीक है। तो चलिए आप देखते हैं JHARKHAND LIVE पे आज का क्लास क्या कह रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रसायन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो लेवोजियर को कहा जाता है। रसायन विज्ञान का जनक लेवोजियर को कहा जाता है। कुछ पदार्थ गर्म करने पर सीधे ठोस रूप से गैस बन जाते हैं। देख रहे हैं, पहले कोई भी चीज़ ठोस से किस में बदलता है? लिक्विड में, फिर जाकर गैस बनता है। लेकिन नहीं, लिक्विड में बिना बदले, मतलब कोई ठोस जो है वो सीधा सीधा गैस में परिवर्तित हो जाता है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन, इंग्लिश में सब्लिमेशन कहते हैं उसको। तो ये ऊर्ध्वपातन हो गया, मतलब सीधा ठोस से क्या हो जाता है? गैस, बीच का जो पार्ट है लिक्विड वो नहीं आता। तो उसके दो एग्जांपल देख लीजिए, आयोडीन है, है ना, सॉलिड आयोडीन जो होता है वो, और कपूर, कपूर कैम्फर, है ना। तो ये सब को अगर आप जलाते हैं, कपूर को जलाते हुए देखते होंगे आरती के दरमियान क्या करते हैं, कपूर को जलाया जाता है ना, तो वो क्या लिक्विड में बदलता है? बिल्कुल नहीं बदलता, सीधा सीधा क्या होता है, गैस में बदल जाता है। तो आयोडीन और कपूर ऊर्ध्वपातन के थ्रू सीधा ठोस से गैस में बदल जाता है। फिर थर्ड क्वेश्चन देखिए, पदार्थ की चौथी अवस्था एवं पांचवी अवस्था भी है। आप पढ़े होंगे कि पदार्थ की तीन अवस्थाएं हैं, सॉलिड, गैस और लिक्विड, लेकिन ये चौथी और पांचवी अवस्था भी है, तो उनके क्या नाम है? तो उनके नाम है, चौथी अवस्था का नाम है प्लाज्मा और पांचवी अवस्था का नाम है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। याद रखेंगे, प्लाज्मा तो लगभग सबको याद रहता है, चौथी अवस्था। पांचवा जो है, पांचवी अवस्था ये, वो क्या है? बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ये आप याद रख लेंगे। चौथा क्वेश्चन है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्रमुख तत्व में से सबसे अधिक ऑक्सीजन पाया जाता है। पृथ्वी में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन। अब आप कहेंगे कि ऐसा तो कोई और भी क्वेश्चन पढ़े, लेकिन देखिए यहाँ गौर फरमाने वाली बात है कि यहाँ पे आपको तत्व ध्यान में रखना है। तत्व मतलब एलिमेंट, ठीक है, जितने भी एलिमेंट है ना आपके, जो पीरियोडिक टेबल में जितने भी तत्व हैं उस तत्व की बातें कर रहा है ये। तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्रमुख तत्व में से सबसे अधिक कौन पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है पृथ्वी पर। और दूसरे और तीसरे तत्व कौन है? तो दूसरे नंबर पे है सिलिकॉन और तीसरे नंबर पे है एल्यूमिनियम। समझ गए? अब सिलिकॉन कैसे याद रखेंगे? सिलिकॉन तो जानते हैं ऑक्सीजन के बाद, हवा के बाद सबसे ज़्यादा अगर कुछ पाया जाता है तो बालू पाया जाता है, और बालू में आपको सिलिका मिलता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, सिलिका बोलते हैं इसको, और इसमें सिलिकॉन होता है, मतलब बालू में सिलिका होता है और सिलिकॉन में एस आई छुपा हुआ है, मतलब सिलिकॉन है। तो याद रख लेंगे कि ऑक्सीजन के बाद सबसे ज़्यादा सिलिकॉन पाया जाता है, फिर एल्यूमिनियम, दूसरे नंबर का सिलिकॉन, तीसरे नंबर का एल्यूमिनियम। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। जानते हैं एच टू ओ है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से, से मिलकर बना हुआ है। तो इसमें से कौन जलने में सहायक होता है और कौन खुद जलता है? तो बताइए, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, दो हैं इसके घटक, किसके? जल के। तो बताइए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में से कौन जलने में सहायक है और कौन खुद जलता है? तो ज़रा देखिए, ऑक्सीजन है ना, ऑक्सीजन जो है वो जलने में सहायता करता है, लेकिन हाइड्रोजन जो है वो खुद जलता है। मतलब समझे, ऑक्सीजन खुद नहीं जलता, वो किसी दूसरे को जलने में सहायता करता है, है ना। और हाइड्रोजन जो है वो क्या करता है? खुद जलता है। तो ऐसे आप याद रख लेंगे। तो ऑक्सीजन जलने में सहायक होता है और हाइड्रोजन खुद जलता है, लेकिन इन दोनों का यौगिक मतलब जो जल है वो आग को बुझा देता है। देख रहे हैं प्रकृति का क्या खेल है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सामान्य मनुष्य शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑक्सीजन है। जैसे पृथ्वी पर भी कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा पाया जाता है? ऑक्सीजन। और मनुष्य के शरीर में भी ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तत्व की बात बोल रहा है ये जो है। तो बताएं, यहाँ जो नहीं तो बताएं कि दूसरे और तीसरे कौन से तत्व हैं जो हमारे शरीर में पाए जाते हैं। तो ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है और कार्बन दूसरे नंबर पे और हाइड्रोजन तीसरे नंबर पे। परसेंटेज इसका याद रखना ज़रूरी नहीं है, ठीक। तो कार्बन सबसे ज़्यादा, तो ऐसे भी सुने होंगे कि मनुष्य शरीर जो है वो पानी से सबसे ज़्यादा बना हुआ है, लेकिन तत्व की बात कर रहे हैं, तत्व की बात करें तो ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा और कार्बन सेकंड नंबर पे, हाइड्रोजन तत्व जो है वो थर्ड नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शर्करा और नमक के मिश्रण को इथाइल अल्कोहल में, मैं नहीं है, मैं है, मैं तीन सौ चौरासी केल्विन ताप पर गर्म कर अलग किया जाता है, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो ज़रा देखिए, शर्करा मतलब शुगर और नमक को अगर मिला दिया जाए और हम बोलेंगे कि नहीं नमक और शक्कर को अलग अलग करो, तो उसको अलग कैसे करते हैं? तो उसको क्या करते हैं, इथाइल अल्कोहल रहता है उसमें मिलाकर तीन सौ चौरासी केल्विन ताप पर गर्म किया जाता है, तब ये शक्कर और नमक को अलग कर पाते हैं हम लोग। तो इस प्रोसेस का नाम है रवाकरण। तो रवाकरण को इंग्लिश में बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन। तो ये आप याद रख लेंगे। तो इस क्वेश्चन देखिए, एक क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन बन सकता है, एक इथाइल अल्कोहल के प्रेजेंस में और एक तीन सौ चौरासी केल्विन ताप पर। तो ये दो क्वेश्चन हो गया, इथाइल अल्कोहल तीन सौ चौरासी केल्विन ताप और इस प्रोसेस का नाम है रवाकरण क्रिस्टलाइजेशन। तो ये तीनों तरीके से आप एक सेंटेंस में याद रख लें, अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब दो द्रवों के क्वथनांक, क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट में अंतर अधिक होता है तो उसके मिश्रण को किस विधि द्वारा पृथक किया जाता है? तो आसवन विधि के द्वारा। आसवन विधि किसको बोलते हैं? डिस्टिलेशन को। डिस्टिल्ड वाटर जो होता है ना, इसी प्रोसेस से वो क्या किया जाता है, पानी को प्योर किया जाता है। तो आसवन विधि मतलब डिस्टिलेशन में क्या होता है कि दो द्रवों के जो बॉइलिंग पॉइंट होते हैं उसके बीच बहुत ज़्यादा अंतर होता है, अधिक अंतर होता है। तो उसके मिश्रण को जो अलग किया जाता है उन दो द्रवों को, उसको आसवन विधि के द्वारा अलग किया जाता है। और अंतर अगर कम हो तो किस विधि से करते हैं, तो इसके लिए हम नेक्स्ट देखेंगे, ठीक है, वो आने वाला है। तो ज़रा देखिए, अच्छा नेक्स्ट वही है। तो नेक्स्ट क्या है, वैसे मिश्रित द्रवों जिनके क्वथनांक में अंतर बहुत कम है, तो बताइए कि किस विधि द्वारा अलग किया जाता है उन दो द्रवों को, मिश्रित द्रवों को। तो इसका नाम है आंशिक आसवन। पहले वाले का था आसवन विधि, यह है आंशिक आसवन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बोलते हैं इसको। जैसे इसका एग्जाम्पल क्या है, खनिज तेल और कच्चे तेल में से शुद्ध डीजल, पेट्रोल और मिट्टी तेल या फिर कोलतार, है ना, शुद्ध डीजल, पेट्रोल, मिट्टी तेल, कोलतार आदि इसी विधि द्वारा अलग किया जाता है। तो किस विधि द्वारा? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जिसको बोलते हैं आंशिक आसवन। और टेंथ नंबर क्वेश्चन है, किसी मिश्रण के विभिन्न घटकों की अवशोषण, अवशोषण मतलब एब्जॉर्प्शन है ना, एब्जॉर्ब कर लेता है, क्षमता भिन्न भिन्न होती है, ठीक है, और इस पर आधारित उन घटकों को अलग किया जाता है, उस प्रोसेस का क्या नाम है? मतलब अगर तीन चार घटक हम मिला दिए हैं एक मिश्रण में और सब सबका जो है अवशोषित होने की क्षमता या किसी दूसरे चीज़ को अवशोषित करने की क्षमता अलग अलग हो, तो उस प्रोसेस के थ्रू क्या करते हैं, उन सबको अलग अलग किया जा सकता है। तो उस प्रोसेस का नाम क्या है? तो वर्ण लेखन बोलते हैं उसको, वर्ण लेखन, इंग्लिश में बोलते हैं क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। और आपको अगर हिंदी में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा होगा तो आप त्रिगीतम इंट्यूशन पे जाकर देख सकते हैं, वहाँ पे मैं बायलिंगुअल वीडियोस बनाता हूँ और काफ़ी बेहतर से दिया हूँ, और आप देखेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि हाँ वीडियो काफ़ी अच्छे से बन रहे हैं। और यहाँ भी मैं अच्छा कॉन्सेप्ट के साथ बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है, बस वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में आपको मिलेगा त्रिगीतम इंट्यूशन यूट्यूब चैनल पे। और पीडीएफ के लिए आप यही सर्च करेंगे, कहाँ पे, टेलीग्राम में।
तो चलिए क्रोमेटोग्राफी देख लिए, वर्ण लेखन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है उस विधि का नाम बताएं जिससे कार्बनिक मिश्रण, मतलब जिसमें कार्बन हो, है ना, कार्बन कंपाउंड जो बोलते हैं, को शुद्ध किया जाता है जो जल में अघुलनशील होता है। गौर करें, कार्बनिक मिश्रण तो होता ही है, लेकिन उसको शुद्ध जब किया जाता है और ऐसे तत्व होते हैं उसमें जो जल में अघुलनशील हो, मतलब घुलता नहीं है परंतु भाप के साथ वेपराइज हो जाता है, मतलब अगर उसको गर्म करें तो सीधा भाप के साथ निकल कर उड़ जाता है। तो उस प्रोसेस का क्या नाम है? तो उस प्रोसेस का नाम है भाप आसवन, स्टीम डिस्टिलेशन। चलिए ये भी हो। अब नेक्स्ट है ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन। देखिए इन तीनों में बहुत लोग कंफ्यूज करते हैं कि क्या है क्या नहीं है। तो ये द्रव्यमान संख्या और परमाणु भार जो होता है, एटॉमिक वेट और मास नंबर, इसमें थोड़ा सा लोगों को कंफ्यूजन होता है। ये वेट है और ये मास है, इसके वजह से लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। वैसे मैं फिजिक्स के क्लास में त्रिगीतम ट्यूशन में बता चुका हूँ कि वेट का यूनिट होता है न्यूटन और मास का यूनिट होता है केजी। मतलब यहाँ इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अभी इन जनरल जो वेट होता है वो एक तरह का फोर्स होता है, न्यूटन होता है। तो अभी इन दोनों के बीच देखेंगे, अंतर क्लियर करेंगे कि क्या है इन दोनों के बीच और ये तीनों के बीच का कॉन्सेप्ट। तो ज़रा देखिए, परमाणु भार और अणुभार है, मतलब ये क्या है, मेजर करने वाली चीज़ है, भार है, है ना। संख्या को मेजर करते हैं नहीं, संख्या को मेजर नहीं करते हैं, मापते तौलते नहीं हैं। भार को क्या करते हैं, मापते तौलते हैं। तो किसी भी चीज़ को मापना और तौलना से क्या मतलब होता है? अगर हम बोलें कि एक ये लाइन है, बताइए ये लाइन लंबी है या छोटी है, तो आप कहेंगे, आपका आंसर क्या होगा, बिल्कुल आप नहीं दे सकते हैं कि लंबी है या छोटी है। मतलब अगर हम इसके नीचे एक छोटा सा लाइन खींच दें और पूछें कि इस छोटे लाइन के कंपैरिजन में आप बताएं कि ये लाइन जो है बड़ी वाली वो बड़ी है, आप बताएंगे बिल्कुल कि बड़ी है, तो किसके संदर्भ में, ये छोटी वाली लाइन के रेस्पेक्ट में, है ना, मतलब इसके कंपैरिजन में, बात समझ रहे हैं। तो भार को भी वैसे ही है, किसी भी भार को मेजर करेंगे तो किसी के कंपेयर में देखेंगे, तो बस वही कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है कि किस किससे कंपेयर करते हैं हम किसी भी परमाणु का। जैसे आयरन का हम परमाणु ले लेते हैं और बोलते हैं कि इसका एक परमाणु यहाँ पे है, तो बताइए कि इसका एटॉमिक वेट क्या होता है। तो इसका जो एक परमाणु का एटॉमिक वेट जो होगा वो हम लोग किसके किससे तुलना करते हैं, तो बस वही कॉन्सेप्ट है। तो आप जानते हैं कि कार्बन का आइसोटोप आइसोटोप्स जो होता है वो तीन तरह का होता है, सी ट्वेल्व, सी थर्टीन और सी फोर्टीन। तो सी ट्वेल्व के रेस्पेक्ट में हम लोग किसी भी परमाणु का एटॉमिक भार, एटॉमिक वेट या फिर मॉलिक्यूलर वेट, अणुभार या परमाणु भार ज्ञात करते हैं। बस आपको इतना सा ख्याल रखना है। पहला पॉइंट कि किससे कंपेयर करते हैं, तो सी ट्वेल्व से कंपेयर करते हैं। और कितने से करते हैं, तो ज़रा देखिए, कार्बन ट्वेल्व के परमाणु के एक बटा बारह भाग द्रव्यमान से कंपेयर करते हैं। जरा गौर फरमाएं, इसका सी ट्वेल्व के एक परमाणु का क्या करते हैं, एक बटा बारह भाग लेते हैं और उसका कितना द्रव्य, कितना एक बटा बारह भाग लेने के बाद इसके एक परमाणु का एक बटा बारह भाग लेंगे और उससे कंपेयर करेंगे कि किसी भी एटम का, किसी भी परमाणु का भार कितना अधिक है या कितना कम है। बात समझ रहे हैं? तो किससे कंपेयर करते हैं? सी ट्वेल्व के एक परमाणु के एक बटा बारह भाग लेंगे, मतलब अगर ये एक ग्लास है और इसका एक बटा बारह भाग ले लेंगे तो इससे हम कंपेयर करेंगे, इस ग्लास में जो वाटर है इससे कंपेयर करेंगे कि बाकी चीज़ों का कितना भार है। समझ रहे होंगे मेरे ख्याल से। तो बस इतना ही आपको ख्याल रखना है कि सी ट्वेल्व के एक परमाणु के एक बटा बारह भाग से किसी भी परमाणु का कितना ज़्यादा या कम है, कितना ज़्यादा या कम है, तो उसी से कंपेयर करके बताएंगे उस, और उसी को बोलेंगे एटॉमिक भार। बात समझ रहे हैं? और यहाँ जो एटॉमिक है यहाँ पे मॉलिक्यूलर है, मतलब यहाँ पे एटम लिए थे, यहाँ पे मॉलिक्यूल लेंगे, मतलब वहाँ परमाणु लिए थे और यहाँ अणु लिए थे, तो और दोनों के संदर्भ में क्या होता है, सी ट्वेल्व का एक बटा बारह भाग। बात समझ रहे हैं? तो बस इतना सा आपको ख्याल रखना है। दूसरे तरीके से इसको एक तरह से और भी कंपेयर किया जाता है, एटॉमिक वेट की बात कर रहा हूँ, ठीक। तो एटॉमिक वेट का एक और क्या है, एक चीज़ और से कंपेयर करते हैं। क्या करते हैं, हाइड्रोजन एटम के हम लोग one point zero zero eight भाग लेते हैं। क्या लेते हैं, भार नहीं भाग, इतना पार्ट लेते हैं उसका हाइड्रोजन एटम के, हाइड्रोजन एटम के zero point zero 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 नहीं one point zero zero eight part को लेते हैं और फिर उससे कंपेयर करते हैं कि मान लिया जाए आयरन का एटम को हमको बताना है कि उसका एटॉमिक वेट कितना है, तो हाइड्रोजन के one point zero zero eight भाग से कंपेयर करते हैं कि उससे कितना अधिक है और कितना कम है। बात समझ रहे हैं? तो दो तरीका हो गया परमाणु भार का, एक सी ट्वेल्व का वन बट्टा ट्वेल्व भाग लेते हैं और हाइड्रोजन का one point zero zero eight भाग लेते हैं। इसमें कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है और इससे क्वेश्चन राइज भी होता है एग्जाम में, ठीक। तो चलिए ये दोनों आप समझ गए, यहाँ पे परमाणु लेंगे और यहाँ पे अणु लेंगे। अब द्रव्यमान संख्या क्या है, तो देखिए द्रव्यमान संख्या क्या है, कुछ नहीं है द्रव्यमान संख्या, वो किसी भी एटम के किसी भी एटम का जो प्रोटॉन का संख्या होता है और उसमें जो न्यूट्रॉन का संख्या होता है, इन दोनों को जोड़ने पे जो मिलता है उसी को बोलते हैं क्या, मास नंबर या द्रव्यमान संख्या। चलिए ये भी क्लियर हो गया होगा उम्मीद करता हूँ। एवोगैड्रो संख्या जो है वो कितना होता है, तो ये मोल कॉन्सेप्ट का चीज़ है। तो एवोगैड्रो संख्या जो है ये नंबर आप याद रख लें कि six point zero two two into ten to the power twenty three जो होता है उसको बोलते हैं एवोगैड्रो संख्या। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्सटीन। सिक्सटीन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो देखिए इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने किया था, प्रोटॉन का खोज गोल्डस्टीन ने किया था और न्यूट्रॉन का खोज चैडविक। ये मैं बचपन में याद रखा था एक ट्रिक से, ईटा पगनाच, ईटा पग नाच, समझ रहे हैं, इससे आपको ख्याल रह सकता है। ईटा से हो गया आपका इलेक्ट्रॉन से जे जे थॉम्सन, पग से हो गया आपका प्रोटॉन, जी से हो गया आपका गोल्डस्टीन, नाच से हो गया, ना से हो गया न्यूट्रॉन और चा से हो गया चैडविक। तो ईटा पग नाच, है ना, मतलब यहाँ पर नाच, इस टाइप से साउंड कर रहे हैं, तो ईटा पग नाच आप याद रखें। तो ये हो गया आपका सिक्सटीन नंबर। अब सेवेंटीन नंबर देखिए क्या कह रहा है, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश, है ना, का सफलतापूर्वक निर्धारण तेल बूंद प्रयोग विधि से किसने किया? तो मिलिकन नाम के एक साइंटिस्ट थे। इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किस विधि से किया गया था? तो तेल बूंद प्रयोग विधि के द्वारा निर्धारित किया गया था। और कौन किया था? तो मिलिकन ने किया था। एटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखिए। एटीन नंबर क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? तो डी ब्रोगली नाम के साइंटिस्ट ने। इलेक्ट्रॉन का जो वेव नेचर होता है, किसी भी चीज़ का वेव नेचर और पार्टिकल नेचर होता है, खास करके लाइट का, है ना, तो इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन का जो वेव नेचर है, तरंग प्रकृति का खोज किसने किया था? तो डी ब्रोगली ने। फिर है पॉजिट्रॉन। देखिए ये पॉजिट्रॉन जो है वो क्या प्रोटॉन नहीं है, इससे कंफ्यूज ना करें, ये भी एक एटम का एक सब पार्ट होता है, है ना। जिस तरह से प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन होते हैं, उसी तरह से उसके अंदर भी छोटा सा होता है पॉजिट्रॉन, जो बहुत आगे का सिलेबस में पढ़ना होता है। तो देखिए पॉजिट्रॉन का खोज किसने किया था? तो एंडरसन ने किया था। ये पॉजिट्रॉन जो होता है ना, वो भार में जो होता है, इसका जो वेट होता है वो इलेक्ट्रॉन के वेट के समान होता है, इक्वल होता है, उसका नाम पॉजिट्रॉन है। तो इसका खोज कौन किया था? तो एंडरसन नामक साइंटिस्ट ने किया था। अब देखिए बीसवां नंबर क्या कह रहा है, एक विशिष्ट मूल कण होता है, एक विशिष्ट मूल कण बोसोन, है ना, बोसोन पार्टिकल आप सुने होंगे। तो ये जो बोसोन पार्टिकल का नाम जो है वो किस भारतीय वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया? तो सत्येंद्र नाथ बसु, एक हमारे साइंटिस्ट थे, बंगाली साइंटिस्ट सत्येंद्र नाथ बसु, उन्हीं के नाम पे इस विशिष्ट तरह का जो कण होता है, पार्टिकल होता है बोसोन, उसका नाम रखा गया है। तो चलिए आज का क्लास यहीं रैपअप करते हैं। Thank you very much. PDF के लिए आप क्या करें, त्रिगीतम को सर्च करें, कहाँ पे, टेलीग्राम में, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगा। और यूट्यूब चैनल भी विजिट करें त्रिगीतम इंट्यूशन को। Thank you very much.